नमस्ते और नॉलेज रडार में आपका स्वागत है। यदि आपको ये वीडियो उप्योगी लगे तो कृप्या इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें। बदी चार स्थदी एक ऐसा मंच है जो छात्रों को भारत और विदेशों में छात्रवृति खोजने और आवेदन करने में मदद करता है। ये चात्रों को मार्ग गर्शन, परामर्श और करियर परामर्श भी प्रदान करता है। ज़िए आप बदी चार स्थदी की सिवाउं से संतुष्ट नहीं है या उनके सर्वर से अपना व्यक्तिगर्द डेटा हटाना चाहते हैं, तो आप अपना खाता स्थाई रूप से हटाना चाह सकते हैं। आपके बदी चार स्थदी खाते को हटाने के दो संभावित तरीके हैं। यह है कि अपने फोन की सेटिंग में जाकर apps और games पर क्लिक करके बदी चार स्थदी स्कॉलर्शिप एप चुने और अनिश्टॉल पर क्लिक करके अपने android फोन से बदी चार स्थदी को अनिस्टॉल करें। हालां कि ये आपकी खाते को पूरी तरह से नहीं हटा सकता है, क्योंकि कुछ डेटा अभी भी बदी चार स्थादी के सर्वर पर संग रहीत हो सकता है, इसलिए यदि आप अपना खाता स्थाई रूप से हटाना चाहते हैं, तो पहली विधी अनुशन सित है, एक बार जब आप अपना खाता हटा देते हैं, तो आप बदी चार स्थादी द्वारा दी जाने वाली सभी छात्रवृत्यों, लाभूं और सेवाओं तक पहुँच खोद देंगे, आप भविश्य में भी अपना खाता या डेटा पुन प्राप्त नहीं कर पाएंगे, इसलिए आगे बढ़ने से पहले सुनिश्चित कर ले कि आप अपने निर्णे के बारे में निश्चित हैं। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही हमें आशा है कि आपने अपने बदीचार स्तदी को स्थाई रूप से हटाने के तरीके के बारे में कुछ नया और उप्योगी सीखा हैं। कि आपका कोई प्रश्णी या टिपणी हैं तो कृप्या उन्हें नीचे छोड़े और अधिक जानकारी पूर्ण और आकर्शक वीडियो के लिए नौलेज रडार की सदस्यता लेना न भूले देखने के लिए धन्यवाद और अगले में मिलते हैं। बाले में मिलते हैं।